Hello all Hi Shilpa Myself Shreeti Sinha from Sovich The Real Astrologer आज पिर आपके सामने आई हूँ Tarot Reading करने के लिए आपके सवालों का जवाब देने के लिए Health, Education, Finance, Relationship से related आपका जो भी problem है आप पूछ सकते हैं Shilpa I am fine, how are you? Wish you a very happy new year और happy Makka Sakranthi हमारे Hindu calendar से ये हमारा अभी नया साल 14 तारिक से स्टार्ट होता है और ये first week हुआ राजे इश्री आपके बारे में कुछ बता दो आपके बारे में क्या बता दो आप अपना सवाल पूछिए I'll start, let the people join Hi Neha Hello Parag आज मैं थोड़ा दो तीन मिनिट पहले ही जोईन कर लिए फाइव मिनिट सो that I can talk to you all वनसी का पुझारी थोड़ा मैं आपको टैरो रीडिंग के बारे में थोड़ा और ब्रीफली इंट्रोड़क्शन दे देती हूं बिकास अभी भी बहुत ऐसे लोग हैं जिनको टैरो के बारे में नहीं पता है वैसे तो ये रियल एस्ट्रोड़ोजी जो है सुविच हर जगा चलता है नौट ओली इंडिया मैं इंडिया में अभी भी थोड़े लोग ऐसे हैं जिनको टैरो के बारे में उतना नहीं पता है तो थोड़ा ब्रीफ इंट्रोड़क्शन देती हूँ टैरो के बारे में कि टैरो होता क्या है टैरो कार्ड्स है जो कार्ड्स इंट्रप्रेटेशन द्वारा हम आपका पास्ट प्रेजन्ट और फ्यूचर प्रेडिक्ट करते हैं अगर किसी चीज में confusion है समटाइमज बहुत बार हमारे life में ऐसा confusion होता है कि जॉब करे यह बिज्नस करे गर्फमें जॉब में जाए यह प्राइवट जॉब में जाए इस तरह का confusion अगर होता है तो उनको क्लारिटी देता है उनको उन confusions को दूर करने के लिए और clarity आपके life मिलाने के लिए हम tarot card से करते हैं so that it can clear your confusions, life में आपको कैसे आगे बढ़ना है, किस तरह से राजे शर्मा आपका question क्या है teacher line में कुछ बताओ what do you mean by teacher line में कुछ बताओ so I'll start the I think session Harav Dhiman, hello people feel की ये tarot cards कैसे work करता होगा और कैसे answer दे देता है ये cards से कैसे answer आजाएगा but it is that कि cards में energy होता है ये बिलकुल energy और intentions पे work करता है तो और by being a tarot reader हम लोग ये कह सकते हैं कि ये इसमें अभी भी energy और हम लोग में ऐसा practice करते करते आ गया है एक कि मतलब हम लोग आपका answers जो है वो प्रोवाइड कर देते हैं और बिलकुल जो answer चाहिए आपको या मतलब you could relate to your past, present and your future पराग बंसल जी हर बार मेरा रह जाता है इस बार आपका नहीं रहेगा नेम टल मी अबाउट मैं finance and money in coming days and weeks ओके पराग बंसल जी का मैं first question लोगी इस बार आपका नहीं रहेगा पराग बंसल जी आपके finance के बारे में बताती हूँ कि आने वाले समय में आपका finance कैसा रहेगा पराग जी के लिए कार्ट निकाल रहे हूँ पराग जी आने वाला समय आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है थोड़ा अपने मन को थोड़ा और अप समाल के चलिएगा थोड़ा यहां पर कहीं कहीं दो तीन बर इस दो कार्ट ऐसा आया जो ऐसा लग रहा है कि आप थोड़ा जादा emotional है यह है पर एक winning situation आया अगर आप किसी project में या कोई भी ऐसा चीज में काम कर रहे हैं तो उसमें मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपका बहुत अच्छा मतवागी finance जो है वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा coming days में second thing मुझे यहां पर यह भी दिख रहा है कि आने वाला जो समय है वो और कुछ जादा लेके आने वाला है जिससे आप यह कह सकते हैं कि आपका finance आने वाले समय में थोड़ा बढ़ने वाला है एक नया opportunity भी शायद आपको मिले जिससे कि आपका finance coming days और week में आपका पैसे का जड़िया बढ़ने मतलब एक दो और income आएगा second thing मुझे आपके cards यह भी indicate कर रहे हैं कि आने वाले समय में अगर अभी पहले थोड़ा problem था आपका family या financial related जो problem था family में वो अब नहीं रहेगा आप जैसा चाह रहे हैं वैसा समय आने वाला है और आने वाले समय में आपको पैसे से related कोई problem नहीं होगा और सब अच्छा रहेगा आपके लिए so शायद नया साल आपके लिए बहुत अच्छे रहने वाला पैसे point of view से आपका income बढ़ने वाला है मुन्मुन के लिए question लेती हूँ hi ma'am happy new year मुन्मुन जी आपको भी happy new year some civil my husband Rajat Achaare contact me for reunion confused and tension में हूँ tension में मत रहिए मुन्मुन जी आपके लिए मैं देख रही हूँ question कि आपके husband से आपका reunion होगा की नहीं ठीक है 2020 में बहुत कुछ tension tension था 2021 में सब के लिए कुछ अच्छा अच्छा होने वाला है तो इस साल आपके लिए भी अच्छा होगा let's see मुन्मुन जी के लिए आपके husband से reunion होगा की नहीं मुन्मुन जी मैं आपको तो पहले थोड़ा बताना चाहूँगी कि मुझे एक card आया जो ऐसा दिख रहा है कि sometimes ऐसा होता है कि आदमी थोड़ा पूजा पार्ट में belief करते हैं या नहीं करते हैं आप मुझे नहीं पता पर करना चाहिए एक ऐसा भी यहाँ प्यार है कि आपको किसी अगर आपके जो घर के मतलब सबके घर में एक इश्ट देवता होते हैं या सबके घर के एक बोलते हैं भगवान होते हैं तो उन भगवान को आपको याद करके उनका नाम लेके उनका blessing लेना चाहिए एक बार उनको याद करना चाहिए या अगर ऐसा भी हो सकता पास्ट में अगर आप कोई मननत मांगी है या कुछ ऐसा है जो आपका पूरा नहीं हुआ है तो वो याद करिए और उसको पूरा करिए first thing second thing relationship wise मैं आपको ये बोलूँगी कि कभी-कभी ऐसा होता है कि you should not be rigid आपको कभी मतलब ऐसा होना चाहिए कि जो आगे से मिल रहा है वो चीज लें हमेसा expectation बहुत जादा नहीं रखना चाहिए तो इसलिए जादा expectation मत रखिए और adjustment का भी कोशिस करिए emotional level पे ऐसा दिख रहा है कि आप बहुत emotional है तो वो थोड़े अपने आपको control करिए उधर से भी यह दिख रहा है कि कभी कभी आप rigid भी बहुत हो जाती है तो उस वो सब चीज में मतलब मैं आपको बोलूँगी कि आप थोड़ा adjustment level अपना बढ़ाईए और दोनों तरफ से flexible होने का कोशिस करिए बहुत बार ऐसा होता है life में कि आप जो चाहो एकदम नहीं मिल पाता है तो थोड़ा अगर हम आगे बढ़ते हैं या थोड़ा अपना हाथ आगे बढ़ाते हैं या हलका सा flexibility दिखाते हैं तो दोनों तरफ से खुशियां मिलती हैं तो आप ऐसा ही करिए मैं आपको यही suggest करूंगी यही दिख रहा है मुझे card में क्योंकि मुझे ऐसा दिख रहा है कि आ रहा है पर आप मुझे मतलब आप थोड़ा आगे बढ़ रही हैं और उस चीज को अपने तरफ से यह नहीं कर रही है मतलब आपको ऐसा लग रहा है मैं जो चाहती हूं वो हो नहीं रहा है तो मैं आपको बोलूँगी थोड़ा flexible हो यह थोड़ा adjust करिए अगर आपका reunion हो सकता है ऐसा नहीं है कि नहीं होगा पर आपको थोड़ा अपने तरफ से भी flexibility दिखाना पड़ेगा आप भी आगे बढ़के एक बार या इंडिया में या सामिया कहीं पर भी चलता है तो आप अपने घर की कुल देवी को उनको मानिए और एक बार पुजा करिए तो definitely I think आपके साथ मतलब अच्छा होगा in future relationship wise 2021 आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा वन्शिका पुजारी जी आपके लिए अच्छा रहेगा देवित लव मी and I don't know yeah and what are his feelings for me देवित आपके लिए देवित का फीलिंग क्या है let's check it I'll take out देवित का पीलिंग आपके लिए मुझे जो दिख रहा है या पर थोड़ा मुझे ये दिख रहा है कि आप भी थोड़ा रिजिड टाइप की है या समटाइम्स ही फील्स देट रही जायद या आप बहुत जादा उनके उपर रूली या कुछ ऐसा है अदर्वाइज और सब तो अच्छा दिख रहा है आप मतलब दोनों तरफ से बहुत अच्छा एडजस्मेंट होना चाहिए एक्सेप्टेंस होना चाहिए पॉजिटिविटी होना चाहिए इंटर्डिपेंडेंस होना चाहिए रिलेशन्शिप में तभी चलेगा तो यहां पर भी यही दिख रहा है कि रूली मत बनिये दोनो तरफ से फ्लेक्सिवल हो यह उसके बारे में भी सोची है मैं सोची कि मैं यह कर ली और मैं जीत गई यह चीज नहीं होना चाहिए तो दोनों तरफ से एक दूसरे के बारे में सोची है आप भी सोची थोड़ा पॉजिटिविटी लाइए रिलेशन्शिप में इंटर डिपे उसके अलावा सब्स बेटर देख रहा है आपका ब्रवीक जी मुर्यासा लग रहा है फिनैंशिल सिचुएशन भी बहुत अच्छा नहीं है आने माले समय में आप चार से पांच महीने में आप देखिए आप जैसा चाह रहे हैं या दो महीने में में कह सकती हूँ चाह महीन यह भी दिख रहा है कि पहले का जो समय था बहुत अच्छा नहीं था आने वाले समय थोड़ा बेटर होगा और उससे आगे आने वाले समय आपका और भी बेटर रहेगा तो जॉब आपको मिल जाएगा एप्रिल तक आप डिफिनिटली देखिएगा इस पॉर्टर में आपको जॉब मिल जाएगा हैलो नाओ मैं टाइम मेरा लीव करने का हो गया है अल्रेडी दो बज गया है एक हंटे का लाइफ सेशन था हमारा सुविच रियल अस्ट्रोजर से जिनको जर्वत होगा शायद उनके पास genuine questions और यह होंगे तो उनको भी उनके question का भी मैं answer कर पाऊंगी और शायद उनका कोई जो major problem होगा life का वो solve हो जाए तो वो एक आपकी तरफ से भी help होगा और मेरी तरफ से भी definitely एक help होगा इस situation में covid एक ऐसा time चल रहा था जिसमें बहुत लोगों को बहुत कुछ problem हुआ especially financial wise बहुत हो के job भी गया relationship में भी मैंने इस बार देखा बहुत जादा problem हुआ जो कभी नहीं होता था इस बार यह lockdown ने बहुत चीज़ create किया 2020 में तो पर बहुत मैं यह भी कहूंगी कि बहुत कुछ अच्छा सिखाया family का importance सिखाया साथ रहने का सिखाया बहुत सी luxurious items जो हमें जरुवत नहीं रहती है daily life में बट हम वह चीज़ को उस पर dependent रहते हैं वह सब चीज़ भी यह दिखाया कि यह जो विम्स और फैंसी होती है यह सब चीज़ की बहुत जरुवत नहीं होती उनके बिना भी हम अपने life में खुशी से रह सकते हैं तो बहुत कुछ 2020 नहीं सिखा कुछ बुरा किया तो बहुत कुछ अच्छा भी किया है तो hoping you hoping for best in 2021 आप लोग का यह नया साल बहुत ही अच्छा रहे आप लोग खुशी से रहें आप लोग जो चाहते हैं वह मिले मैं साइन आप श्रिती सिना टारो रीडर रम सुविच दे रियल अस्रोलोजर थैंक यू आल